Hello students, welcome to ASPIRE ACADEMY. मेरा नाम है Tarique Anwar और बच्चों आज के इस लेक्चर में जो हम डिस्कस करने जा रहे हैं वो है आपके ट्रिग्नोमेट्रिक फंक्शंस का ही एक पार्ट है TrigonometricRatios. दोनों एक ही बात है, ठीक है, मगर फिर भी हम लोग एक सेपरेट हेडिंग में TrigonometricRatios को डिस्कस करने वाले हैं। आपके क्लास 11th में जो भी डिस्कशन है उसका जो हेडिंग है आपका ट्रिग्नोमेट्रिक फंक्शंस, तो उसी में हम लोग आज जो डिस्कस करेंगे वो TrigonometricRatios के बारे में, ठीक है। ये TrigonometricRatios ऑलरेडी आप क्लास टेंथ में पढ़ चुके हैं, मगर फिर भी चलिए एक बार हम लोग आज उस चीज को रिवाइज कर लेते हैं, एक बार फिर से रिकॉल कर लेते हैं, देखते हैं क्या होता है, ठीक है। यहाँ जो हम लोग डिफाइन करेंगे TrigonometricRatios को, कुछ अलग मेथड होगा यहाँ पे डिफाइन करने का, ठीक है। तो जो क्लास टेंथ में आप देखे थे, जो भी TrigonometricRatios को आप डिफाइन किए थे एक राइट एंगल ट्रायंगल में, ठीक है, तो चलिए एक बार देख लेते हैं क्या था वो। यही आपका राइट एंगल ट्रायंगल है, जहां राइट एंगल बी पे है आपका, है ना। तो चलिए अभी आ जाइए, ये एंगल लेते थे आप वहां, ठीक है, ये एंगल अगर एंगल थीटा है, ठीक है, तो इसका जो अपोजिट साइड होता था वो क्या कहलाता था आपका, है ना, थीटा के अपोजिट साइड को हम लोग क्या बोलते थे, परपेंडिकुलर। या चलिए यहाँ पे इसको हम लोग अपोजिट ही लिखते हैं, अपोजिट साइड, ठीक है, जो कि क्या होता है आपका, परपेंडिकुलर होता था, ठीक है। थीटा जिससे लग के बन रहा है इसको एडजेसेंट बोलते थे, एडजेसेंट साइड, ठीक है। और ये जो सबसे लॉन्गेस्ट साइड है आपका दिख रहा है, ये क्या कहलाता था आपका, हाइपोटेनियस, ठीक है, ठीक है, इसको हम लोग एच से दिखलाते थे, ठीक है, इसको बी से, ठीक है। या जो राइट एंगल के अपोजिट में जो साइड होता है उसको हम लोग क्या बोलते हैं, हाइपोटेनियस बोलते हैं, ठीक है। तो यही था। अब यहाँ पे जो आप वहां डिफाइन किए थे TrigonometricRatios, ठीक है, ठीक है, TrigonometricRatios नाम में ही पता चला है रेशियोज, ठीक है। अब आ जाइए, कौन कौन सा था वो आपका, सिक्स था। कौन कौन, ये आपका sine, कॉस, ठीक है, tan, cot, sec and cosec, यही छह था, है ना। sine, इसको cosine बोलते हैं, इसका पूरा नाम आपका टेंजेंट, ये को टेंजेंट, ये सीकेंट और ये कोसिकेंट, ठीक है। चलिए तो हम लोग एक बार फटाफट समझ लेते हैं ये sine जो होता था, sine किसका किसका रेशियो है ना, sine थीटा यानी sine ऑफ एंगल थीटा, इसको कैसे डिफाइन करते थे हम लोग, अपोजिट बाय हाइपोटेनियस से, ठीक है ना। तो यहां से ये P बाई एच हो जाता था। कॉस क्या था, एडजेसेंट, और ये हाइपोटेनस का रेशियो होता था, ठीक है। टेन जो होता था आपका वो क्या होता था, अपोजिट बाई एडजेसेंट का रेशियो होता था। कॉट क्या होता था, कॉट टेन का रेसिप्रोकल या एडजेसेंट बाई परपेंडिकुलर का, ठीक है ना, अपोजिट साइड का रेशियो होता था। फिर यहां से सेक जो होता था वो क्या होता था, ये आपका एच बाई बी, और कॉसेक जो होता था वो एच बाई पी। तो ये चीज तो आप क्लास टेंथ में देखे थे, ठीक है। अब इसी चीज को आज जो हम लोग डिफाइन करने वाले हैं, ठीक है ना, एक यूनिट सर्कल के हेल्प से, ठीक है। अभी अभी जो लास्ट लेक्चर था एंगल एंड their measurement, ठीक है, उसमें आप क्या देखे थे कि एक सर्कल लेते थे, ठीक है, यहां पे वन रेडियन हम लोग कैसे डिफाइन करते थे, ठीक है, वन रेडियन कैसे डिफाइन करते थे, जब ये आर, रेडियस आर और इसका आर्क लेंथ, ठीक है ना, दोनों इक्वल अगर हो जाता था तो यहां से ये यहां सेंटर पर जो एंगल बनता था वो कितना बनता था, वन रेडियन, ठीक है। या इसी चीज को हम लोग ऐसे भी डिफाइन कर सकते थे, <laughs> किए थे क्या कि अगर इसका रेडियस वन है, वन यूनिट है और इसका आर्क लेंथ भी जो है ये अगर वन यूनिट है तो सेंटर पे कितना एंगल बनेगा, वन रेडियन, ठीक है। फिर आ जाइए, अगर टू रेडियन की बात करें तो अगर रेडियस वन ही रखते हैं तो ये अगर आर्क लेंथ को आप ये डबल कर दें तो यहां पर कितना एंगल बनेगा, टू रेडियन, ठीक है। इसी तरह से यूनिट सर्कल लेके हम कितना भी रेडियन का एंगल वहां पे, कितना भी रेडियन हम वहां पे एंगल बना सकते हैं, ठीक है। तो ये थोड़ा बेसिक बात था एक यूनिट सर्कल से रिलेटेड, ठीक है। तो चलिए अब एक यूनिट सर्कल लेते हैं और यहां से हम लोग जो आपका TrigonometricRatios है उसको डिफाइन करते हैं। कैसे करते हैं देखिए, अभी एक यूनिट सर्कल ले, ले लेते हैं। यूनिट सर्कल बोले तो इसका रेडियस कितना होगा, वन होगा। रेडियस कितना होगा, वन होने वाला है, ठीक है। ये आ, उसके बाद फिर उसके बाद एक और लाइन ले लीजिए, ठीक है, इस तरह से, ठीक है। अब आते हैं, अभी ये आपका एक्स वाई, ठीक है, यहां पे हम एक पॉइंट लेते हैं, इसको एक्स वाई मानते हैं, ठीक है। अभी ये जो सर्कल आप लिए हैं इसका रेडियस यहां कितना है, रेडियस वन यूनिट है, यूनिट सर्कल हम लोग लिए हैं यहाँ पे, ठीक है। कहने का मतलब यहां से इसका ये डिस्टेंस कितना हो जाएगा आपका, वन यूनिट हो जाएगा, ओपी जो होगा आपका वन यूनिट, ठीक है। अगर यहां पर ये पॉइंट लिखते हैं ए, तो ये ये भी कितना होगा, वन जीरो, है ना। ये भी ओ से ए जो है, ओ ए जो है वो आपका क्या है, रेडियस है, है ना। अब आ जाइए, अब क्या किया जाए, अभी चलिए अगर यहां से इसको यहां पे अगर आप परपेंडिकुलर ड्रॉप करते हैं तो ये जो हाइट होगा ये कितना होगा, y होगा, और यहां से ये जो डिस्टेंस होगा आपका ये, ठीक है ना, इसको b बोल लेते हैं, ये कितना होगा, x होगा, ठीक है। मान लेते हैं ये x से ये x axis से ये एंगल थीटा बन रहा है, कितना बन रहा है, थीटा, ठीक है। अब आ जाइए, अब यहां से हम sine और कॉस x और y के टर्म में निकालना चाहते हैं। हाँ एक चीज और देखिए यहां से, अभी ये OP जो है, OP कितना है, वन यूनिट है, ठीक है। तो OP कैसे निकालिएगा, अगर डिस्टेंस फॉर्मूला भी लगाते हैं या फिर राइट एंगल ट्रायंगल में क्या हो जाएगा, ये जो OP जो होगा एक्स स्क्वायर अब प्लस वाई स्क्वायर के बराबर होगा, अंडर रूट स्क्वायर इधर वन है ना, यानी कहने का मतलब x square plus y square कितना के बराबर हो जाएगा आपका, वन के बराबर। इधर रूट आएगा, स्क्वायरिंग कर लीजिएगा, उधर वन है तो ये कितना वन के ही बराबर होगा, ठीक है। ये चीज निकाल के रख लेते हैं। अब आते हैं यहाँ, ठीक है। अब यहां से अगर आप sine थीटा निकालना चाहें, ठीक है, तो sine थीटा जो होगा, है ना, क्या होगा देखिए, ये y और बाई वन, y by OP के बराबर होगा, यानी y बाई वन बोले तो कितना y हो जाएगा, कितना हो जाएगा y। और अगर cos थीटा अगर आप यहां से निकालना चाहें, ठीक है, cos क्या होगा, देखिए ये एडजेसेंट बोले तो ये आपका x, ठीक है, और बाई में कितना वन, यानी बोले तो x। तो यहां से जो आपका x और y जो माने थे, ठीक है, x और y जो पॉइंट माने थे, अभी ये x कितना के बराबर हो गया, cos के, और y जो हो गया कितना के बराबर, sin के बराबर, ठीक है। तो चलिए क्या हो गया, कहने का मतलब यहां से कि आपका जो cos थीटा हो गया वो कितना के बराबर हो गया, x के, और sin थीटा जो है वो कितना के बराबर हो गया, y के, ठीक है, है ना। तो sine cos तो आप डिफाइन कर दिए। अब आते हैं tan के बारे में, ठीक है। तो tan थीटा यहां से कितना हो जाएगा, ठीक है, देखिए tan opposite y by x के बराबर होगा, कितना के, y बाई x के। फिर उसके बाद अगर cot थीटा की बात कर ले तो cot थीटा कितना हो जाएगा, x बाई y, ठीक है। इसका रेसिप्रोकल ले लीजिए या फिर यहां से एडजेसेंट बाई क्या, अपोजिट। उसके बाद अगर हम सेक की बात कर ले यहां से, सेक थीटा, ठीक है ना, तो सेक थीटा क्या हो जाएगा, कॉस का उल्टा कर लीजिए, ठीक है, तो ये यहां से ये हो जाएगा वन बाई एक्स, ठीक है। सब चीज वही है, ठीक है, बस यहां पर थोड़ा सा हम लोग जो निकालने का तरीका है, डिफाइन करने का तरीका है, बदल लिए हैं, ठीक है ना। क्या किए हैं कि यूनिट सर्कल ले लिए है, उस पर एक पॉइंट एक्स वाई लिए हैं और इस टर्म में हम इस चीज को अब एक्सप्रेस कर रहे हैं, ठीक है। तो ये सब चीज वही बात है जो अभी अभी लिखे हम, है ना, जो opposite by hypotenuse, base by, है ना, हाइपोटेनियस, sine कॉस जो अभी डिफाइन किए थे, ठीक है, वही चीज है, ठीक है।
चलिए अब यहां से, अब यहां से आप क्या देख पा रहे हैं, यहां sine जो है कितना के बराबर है, y के बराबर है, और कॉसेक कितना के बराबर है, वन बाई वाई के, ठीक है ना। यानी कहने का मतलब sine और कॉस एक दूसरे का क्या है, रेसिप्रोकल है, है ना। तो रेसिप्रोकल है तो यहां से हम एक रिजल्ट ये निकाल सकते हैं कि sine थीटा और इनटू कितना, कोसेक थीटा जो होगा वो कितना के बराबर होगा, वन के बराबर होगा। क्यों होगा कि sine तो आपका y है और कोसेक कितना है, वन बाई वाई, ठीक है। तो इस तरह से हम लोग लिख सकते हैं। तो यहां से जो आपका sine थीटा हो जाएगा, sine थीटा ये कितना हो जाएगा, वन बाई कोसेक थीटा, और अगर कोसेक को लिखना चाहें तो यहां से इसको वन बाई sine थीटा, ठीक है। ठीक इसी तरीके से आप ये भी लिख सकते हैं कि यहां से आपका कॉस और फिर क्या सेक, ये सब ऑलरेडी आपको मालूम है, बस यहां पर है तो कर देना है, ठीक है। तो यहां से फिर आपका कॉस थीटा जो हो जाएगा ये क्या हो जाएगा, वन बाई सेक, और ये सेक थीटा जो हो जाएगा वन बाई कॉस, ठीक है, वन बाई कॉस। ये सब बेसिक फॉर्मूला है, बिना इसके आगे बढ़ना मुश्किल है, है ना। पढ़े हुए हैं, ठीक बात है, ठीक है, मगर फिर भी एक बार रिवीजन होना चाहिए और मालूम होना चाहिए, ठीक है ना। अगर ये सब जैसे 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 हम लेक्चर में आगे बढ़ते जाएंगे अलग अलग फॉर्मूला आपको मिलता जाएगा और कहीं ना कहीं ये सब वहां पे यूजफुल होगा आपके लिए, ठीक है। तो एक बार जस्ट रिवीजन पर्पज से ये सब देख लीजिए, ठीक है ना। चलिए एक और कौन सा बच रहा है आपका, एक और बच रहा है आपका आ, आ, सेक हो गया, टेन और कॉट बच रहा है ना। फिर यहां से टेन थीटा और कॉट का जो प्रोडक्ट होगा कितना होगा, वन होगा। तो यहां से अगर आप टेन थीटा निकालिए तो ये वन बाई कॉट, और अगर कॉट लिखते हैं तो ये क्या हो जाएगा, वन बाई टेन थीटा, ठीक है। अभी एक चीज यहां पर आप क्या देखें, ये तो हो गया फॉर्मूला, ठीक है। अभी जब एक यूनिट सर्कल आप लिए यहां पे, ठीक है, तो यहां पर एक पॉइंट आप लिए एक्स और वाई, ठीक है। तो यहां पर जो एक्स हुआ वो कितना के बराबर हो गया आपके कॉस के, और वाई जो हो गया आपके sine के बराबर हो गया, है ना। अब एक चीज और देख रहे हैं, ये जो सर्कल है ये दोनों एक्सिस जो है इसको चार पार्ट में डिवाइड कर रहा है, है ना। ये आपका फर्स्ट हुआ, फर्स्ट क्वाड्रेंट, इसको सेकंड क्वाड्रेंट बोलते हैं, इसको थर्ड और इसको फोर्थ, ठीक है। अब आ जाइए थोड़ा सा एक बार समझ लेते हैं कि ये जो sine और कॉस जो है कहाँ कहाँ पॉजिटिव होगा और कहाँ निगेटिव होगा, इसका डिटेल हम लोग डिस्कशन अलाइड एंगल में करने वाले हैं। फिर भी जब यहाँ पर ये चीज देख रहे हैं तो एक बार समझ लीजिए, एक झलक आपको मिल जाए कि हाँ आगे क्या होने वाला है, ठीक है। तो अभी देखिए यहाँ पे अगर यहाँ पी पॉइंट लिए हैं तो ये एक्स वाई दोनों पॉजिटिव है, है ना। तो फर्स्ट में जो होगा sine और कॉस दोनों पॉजिटिव होगा, ठीक है। और जैसे ही एक्स और वाई पॉजिटिव है तो आप देख रहे हैं टेन भी पॉजिटिव होगा, कॉट भी पॉजिटिव होगा, यानी जो जितना भी आपका TrigonometricRatios है, फंक्शंस है आपका, ठीक है ना, छह, वो छह का छह फर्स्ट में क्या होने वाला है, पॉजिटिव होने वाला है, ठीक है। अगर यही पॉइंट अगर आप यहां लेके आ जाते हैं सेकंड में, अगर सेकंड में बात करें तो आपको मालूम है यहां पर x क्या हो जाता है, माइनस हो जाता है, निगेटिव हो जाता है, y पॉजिटिव। तो अभी यहां पर क्या हो जाएगा, यहां पर कॉस निगेटिव हो जाएगा, कॉस क्या हो जाएगा, निगेटिव, और sine क्या हो जाएगा, पॉजिटिव हो जाएगा। और जैसे ही sine और कॉस आपका, sine और कॉस का sine मालूम चला तो बाकी आप अदर भी निकाल सकते हैं, ठीक है। अभी देखिए x negative y, y positive, यहां से टेन, टेन यहां x दिख रहा है निगेटिव होगा, कॉट भी निगेटिव होगा, उसके बाद सेक, सेक भी निगेटिव होगा, कोसेक क्या हो जाएगा, पॉजिटिव हो जाएगा। क्यों? क्योंकि वहां y पॉजिटिव है तो यहां भी y पॉजिटिव है, है ना। तो ये चीज है। फिर देखेंगे हम लोग ये डिटेल में आगे के लेक्चर में एलाइड एंगल में देखने वाले हैं। यहां पर x भी निगेटिव y भी निगेटिव, यानी इसमें क्या हो जाएगा आपका, ये जो क्वाड्रेंट है इसमें आपका sine और कॉस दोनों का दोनों निगेटिव हो जाएगा, ठीक है। तो चलिए अभी फिलहाल सिर्फ हम लोग TrigonometricRatios को यहाँ पे डिफाइन कर रहे हैं और इसमें जो रिलेशन है उसको देख रहे हैं, ठीक है। ये सब कहाँ प्लस माइनस ये सब अलग डिस्कशन है, ये सब हम लोग एलाइड एंगल में करने वाले हैं बहुत ही डिटेल में, ठीक है। अब आ जाइए नेक्स्ट चलते हैं। अब एक बार कुछ एंगल्स का देख लेते हैं, ठीक है ना, कि जो आप आजा, हाँ फिर से एक यूनिट सर्कल ही ले रहे हैं, ठीक है। अब आ जाइए यहाँ पे, इधर आपका एक्स वाई अभी अभी यहाँ डिफाइन किए थे एक्स वाई, ठीक है। ये यूनिट ये भी वन था, ठीक है। ये आपका इसको ए बोल लिए थे वन जीरो, ठीक है। और उसके बाद अब यहाँ पर इसका ए पी यहाँ बोल दीजिए अब बी, ठीक है। यहाँ ये कितना पॉइंट हो जाएगा, जीरो कॉमा वन हो जाएगा, ठीक है। उसके बाद इधर में ये आपका ए डैश मान लीजिए, ठीक है, तो ये हो जाएगा आपका माइनस वन कॉमा जीरो। और इधर में हम्म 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 बी डैश मान लीजिए, ये जीरो कॉमा माइनस वन, ठीक है। अब आ जाइए, अभी अभी ये बात हुई, ठीक, क्या हुई थी कि ये जो आपका x था, है ना, कॉस थीटा जो था वो कितना के बराबर था, एक्स के, ठीक है, और साइन थीटा जो था वो कितना के बराबर था, वाई के, ठीक है, है ना। अब आ जाइए, अब थोड़ा सा कुछ यहां पर एंगल्स का वैल्यू देख लेते हैं कि हम लोग कैसे फाइंड आउट करते हैं, ठीक है। जैसे अगर आपको बोल रहा है कि साइन जीरो का वैल्यू निकालिए, ठीक है, साइन जीरो डिग्री का वैल्यू निकालिए, ठीक है, तो आपको मालूम है कि ये जो साइन थीटा होता है अभी इस अपने यूनिट सर्कल में y के बराबर है, ठीक है, तो साइन थीटा y के बराबर है, यही तो है ना थीटा मेरा। अब अगर जीरो की बात की जाए तो ये जो OP है वो कहाँ OA के साथ क्या हो जाएगा, मर्ज हो जाएगा आपका, ठीक है। ये जो अभी थीटा एंगल बन रहा है, अगर जीरो डिग्री हम लेना चाहें तो ये OP जो है OA के साथ क्या हो जाएगा, मर्ज हो जाएगा, है ना। तो क्या हो जाएगा इस केस में, ये OP जो है आपके एक्स एक्सिस पर आ गया, और जो कि है भी, है ना, ये एक्स एक्सिस पर आ जाएगा। अब जब एक्स एक्सिस पर आ जाएगा तो आपको मालूम है कि साइन थीटा वाई के बराबर होता है, कितना के बराबर होता है, वाई के। तो साइन जीरो डिग्री भी अभी वाई के बराबर करते हैं, ठीक है। अब आ जाइए, जैसे ही जीरो किए तो ये जो ओपी था अभी कहां आ गया, एक्स पे, और एक्स पे क्या होता है, एक्स पे वाई क्या होता है, एक्स एक्सिस पे आपका जो, अगर ये एक्स एक्सिस है तो इस पे वाई जो होगा वो कितना हो जाएगा, जीरो हो जाएगा। तो यहां पर ये साइन जीरो डिग्री का वैल्यू कितना हो जाएगा, जीरो, है ना। बहुत आसान है, कुछ नया चीज सीखने को मिल रहा है आपको, है ना, कुछ अलग सा लगा ना, ये कैसे एक्स एक्सिस और वाई एक्सिस के हेल्प से हम जीरो डिग्री और बाकी अदर का भी निकाल लेते हैं। देखिए कॉस जीरो डिग्री, ठीक है ना। अभी देखिए कॉस एक्स कितना के बराबर है, कॉस, कॉस थीटा जो है वो एक्स के बराबर है, तो जीरो डिग्री के लिए अभी ये क्या हो जाएगा, यहां से यहां तक, ठीक है, ये एक्स, एक्स का इसमें आप देख पा रहे हैं जो मैक्सिमम वैल्यू है वो कितना है, वन है। एक्स का जो है ये रेडियस वन यूनिट लिए थे तो ये भी आपका वन ही है ना। तो क्या हो रहा है, एक्स का जो मैक्सिमम वैल्यू है यहाँ पे कितना है आपका, वन है, तो वन हो गया, ठीक है। अब आ जाइए अगर 90 की बात करें कि अगर साइन 90 की बात करते हैं कि 90 पे क्या होगा, ठीक है, तो 90 डिग्री के लिए तो अभी तो ये y के बराबर है, ठीक है, साइन 90 है ना, यानी साइन थीटा y के बराबर है, तो अभी 90 निकाल रहे हैं तो जो y के बराबर है, और y तो चलिए 90 यही ना होगा आपका, यानी अब ये जो OP है अभी OB के साथ आके मर्ज कर गया, ठीक है, है ना, इस पे आके कोइंसाइड कर गया, ठीक है। तो इस केस में जो ये आपका ओपी है ओबी के बराबर होगा, ठीक है, और ओबी और ओपी कितना था, वन यूनिट था, कितना था, वन यूनिट था, है ना। ऐसे भी देखिए y, तो y का जो मैक्सिमम वैल्यू है यहाँ पर कितना है, वन है, तो sine थीटा y के बराबर है। तो जब 90 कर रहे हैं तो यहाँ आ जा रहा है y axis पर, और y axis पर जो मैक्सिमम वैल्यू है y का वो कितना है, वन है, ठीक है। तो इस तरह से sine 90 का वैल्यू वन हो जाएगा। और अगर cos 90 की बात करें तो cos 90 x के बराबर होगा और y axis पे x क्या होगा आपका, जीरो होगा, ठीक है ना। Y axis पे x जो होगा वो आपका जीरो हो जाएगा। तो इस तरह से हम लोग डिफाइन कर सकते हैं, ठीक है। अब आते हैं एक चीज और यहाँ पे देख लीजिए, है ना, थोड़ा सा जब ये देख रहे हैं तो देख ही लीजिए, यहाँ आपका जीरो होता है, है ना, जीरो, यहाँ 90, यहाँ 180, यहाँ 270 और फिर यहाँ वापस से 360 के बराबर होता है, है ना। हम लोग एंगल एंड their major में भी कुछ ये सब चीज डिस्कस किए थे, नहीं वहां नहीं किए थे, ठीक है। चलिए आगे करेंगे ये सब चीज, ठीक है। तो चलिए यहां से देखिए क्या हो जाएगा आपका। अब यहां से 90 हो गया। अब यहां से अगर आपको बोला जाए कि sine 180 की बात की जाए, ठीक है, कि sine 180 का वैल्यू दिखाई बताइए, तो sine आपको मालूम है y के बराबर होता है, y के, ठीक है, y के बराबर है, 180 लेंगे तो अभी फिर ये किस पे आ गया, x axis पे आ गया, है ना। 180 की बात कर रहे हैं तो y आ रहा है y, तो x axis 180 तो यहाँ है ना, 180 आपका यहाँ है, तो यहां से क्या हो जाएगा आपका x axis हो गया, तो इस पर इसका वैल्यू कितना हो जाएगा, जीरो, ठीक है। तो sine 180 का वैल्यू कितना हो जाएगा आपका, जीरो। अब जब cos 180 की बात की जाए तो cos देख रहे हैं इधर में क्या, cos कितना के बराबर है x का, और इधर में क्या हो जाएगा ये माइनस एक्स, ठीक है। और x का जो मैक्सिमम वैल्यू है वो कितना है, वन है, कितना हो जाएगा cos 180 का वैल्यू माइनस वन, ठीक है। इस तरह से हम लोग डिस्कस कर लेंगे, ठीक है। इसी तरीके से अब आ जाइए 270 पे, अब डायरेक्ट बोल, ठीक है। इस एक्सिस पर क्या मिलने वाला है, y का वैल्यू, y का वैल्यू मिलने वाला है। तो यानी यहां से sine 270 का जो वैल्यू होगा, sine 270 का जो वैल्यू होगा वो कितना होगा, माइनस वन, ठीक है। और cos 270 zero होगा, क्योंकि उस पे y axis पे होगा नहीं। आओ फिर जब 360 पे पहुंचेंगे तो फिर हम लोग जीरो के साथ आ गए, किसके साथ आ गए, जीरो के। तो जो वैल्यू आपका जीरो का होगा वही आपका किसका होगा, 360 का भी होगा, ठीक है। तो इस तरह से हम लोग, तो अब यहां से क्या आप देख पाए, ठीक है, यहां से आप देखें कि sine का मैक्सिमम वैल्यू जा रहा है, कहां तक जा रहा है आपका, वन तक जा रहा है, ठीक है। और जो मिनिमम वैल्यू जो है वह कहां तक, माइनस वन। जो सर्कल हम डिफाइन किए हैं वो है ही मेरा सर्कल, ठीक है। तो यहां से जो x और y का जो मैक्सिमम वैल्यू होगा वो आपका क्या होगा, मैक्सिमम वन होगा और मिनिमम जो होगा माइनस वन। तो यहां से क्या आप एक चीज सीख पाए, ठीक है, कि sine थीटा जो है वह आपका कितना, यही होगा, ठीक है। और कॉस थीटा जो है वो कहां से कहां तक होगा, माइनस वन से वन तक। तो ये कंक्लूजन हम लोग यहां से निकाल पाए इसके बारे में, ठीक है। बाकी अदर पे क्या होगा, है ना, और भी एंगल है, ठीक है। अभी तो हम जो जो एक्सिस पे था उस पे देख लिए, ठीक है, बाकी जो डिटेल है, ठीक है ना, बाकी और भी ज्यादा एंगल के लिए, ठीक है ना, अभी 360 360 प्लस के लिए भी, ठीक है, ये सब हम लोग एलाइड एंगल में देखने वाले हैं, ठीक है। तो चलिए ये कुछ एक्स्ट्रा बात हो गया, ठीक है ना। हम लोग तो पढ़ रहे हैं TrigonometricRatios ना, तो जब TrigonometricRatios पढ़ रहे हैं तो यहां सब आ गया तो आ गया, ठीक है, डिस्कस कर दिया गया। अब आ जाइए, अब क्या था मेरा, अब कुछ आइडेंटिटीज देख लेते हैं, ये भी जानना जरूरी है। क्या है, sine स्क्वायर थीटा और प्लस कॉस स्क्वायर थीटा कितना के बराबर होगा, वन के बराबर होगा। कैसे, है ना, स्टार्टिंग में ही देखे थे हम लोग, देख लेते हैं। sine थीटा कितना के बराबर है आपके, y के, वाई स्क्वायर, और कॉस कितना के बराबर है, x के। और वहां देखे थे कि x square plus y square कितना के बराबर था, वन के बराबर था, ठीक है। तो इस तरह से हम लोग इसको प्रूव कर सकते हैं डायरेक्टली कि ये x है ना, वन था ना, यूनिट जो रेडियस लिए, रेडियस जो लिए थे वन था, ओपी, और ओपी कितना के बराबर था, x square plus y square के, जो कितना के बराबर था, वन के। यानी कहने का मतलब आपका sine square plus cos square कितना के बराबर होगा, वन के। खैर ये तो जानते भी थे, ठीक है। अब आ जाइए यहाँ से, अगर यहाँ से sine स्क्वायर थीटा निकाला जाए तो क्या हो जाएगा, one minus cos square theta, और अगर कॉस स्क्वायर थीटा निकाला जाए तो one minus sine square theta, ठीक है। नेक्स्ट, नेक्स्ट आपका यहां से कि सेक स्क्वायर थीटा और माइनस टेन स्क्वायर थीटा जो है वो कितना के बराबर होगा, वन के। तो यहां से आपका सेक स्क्वायर थीटा जो हो जाएगा one plus tan square theta, और अगर टेन स्क्वायर की बात की जाए तो यहां से ये सेक स्क्वायर थीटा और माइनस वन हो जाएगा, ठीक है, है ना। प्रूफ भी करना है क्या, देख लीजिए सेक थीटा, सेक थीटा कितना के बराबर था आपका, चलिए इसका प्रूफ देख लीजिए, ठीक है, ये तो हो गया डायरेक्ट ही। यहां से सेक थीटा कितना के बराबर था, वन बाई एक्स के, तो कितना हो जाएगा one by x square minus tan square, tan square कितना के बराबर था, वाई बाई एक्स के, तो कितना y square by x square. LCM ले लीजिए यहां से एक्स स्क्वायर और ये वन माइनस वाई स्क्वायर। हम लोग जो सर्कल लिए थे, है ना, यहाँ पॉइंट एक्स वाई लिए थे, ठीक है, यहाँ डाले थे परपेंडिकुलर वाई एक्स और ये वन, तो यहाँ से क्या आया था x square plus y square is equal to one, यही आया था ना। तो sine के लिए तो आसान है, sine और कॉस के लिए डायरेक्ट हो गया वो, ठीक है। अब आ जाइए यहाँ से, यहाँ से देखिए कि अगर एक्स स्क्वायर आप निकालना चाहें तो ये कितना हो जाएगा वन माइनस वाई स्क्वायर। तो देखिए यहाँ से वन माइनस वाई स्क्वायर कितना के बराबर होगा एक्स स्क्वायर के, ठीक है, तो हो गया तो, है ना, कि sec square minus tan square कितना होगा वन के बराबर होगा, ठीक है। नेक्स्ट देखिए आपका नेक्स्ट जो है, नेक्स्ट आपका कोसेक स्क्वायर थीटा और माइनस कोट स्क्वायर थीटा कितना होगा वन के बराबर होगा, ठीक है। तो ऐसे ही जैसे इसको प्रूफ किए कर लीजिएगा इसको। यहां से फिर क्या हो जाएगा आपका cosec square theta is equal to minus इधर आके one plus cot square theta हो जाएगा, ठीक है। उसके बाद फिर अगर कॉट स्क्वायर थीटा की बात करें तो ये इधर आके माइनस हो जाएगा, ये आपका cosec square theta minus one, ठीक है। और भी कुछ बच रहा है क्या? हाँ, एक छोटा सा फॉर्मूला और बच रहा है आपका, वो कौन सा है, वो है आपका, वो आपका कि अगर sine और कॉस का रेशियो किया जाए तो sine क्या था आपका y और कॉस क्या था x था, और y बाई एक्स कितना के बराबर था आपके, स्टार्टिंग में ही देखे थे टेन के बराबर था। अब इसी का रेसिप्रोकल कर दीजिए तो कॉस बाई sine ये कितना हो जाएगा आपका कॉट हो जाएगा, ठीक है। तो इस तरह से जो भी आपका TrigonometricRatios से और आइडेंटिटी से जो भी रिलेटेड फॉर्मूला था आपका कंप्लीट हुआ, ठीक है। जरूरी था रिवीजन, ठीक है। बिना इस फॉर्मूला को प्रॉपर समझे और जाने हम लोग आगे नहीं बढ़ सकते हैं, ठीक है, दिक्कत हो जाएगा फिर। इसलिए चैप्टर वाइज जो भी फॉर्मूला आ रहा है उसको प्रॉपर वे में आप तैयार करें, ठीक है, क्योंकि trigonometry में जो भी फॉर्मूला है अगर वो आप कर लेते हैं, अगर उसको आपको यूज करने आ गया, ठीक है, तो फिर पूरे मैथमेटिक्स में आपको कहीं परेशानी नहीं होने वाली है, ठीक है। तो ये जो आपका trigonometry है पूरे मैथमेटिक्स का जान है, जान, ठीक है।
चलिए अब देखते हैं इस पर क्या है। तो सबसे पहला जो है आपका क्या है कि problem based on proving identities, ठीक है, यानी आपको प्रूव करना है यहाँ पे, ठीक है। इसके बाद जो होगा आपका, हम लोग कुछ कंडीशनल आइडेंटिटीज देखेंगे, कुछ एलिमिनेशन वाला क्वेश्चन देखेंगे। तो आज के इस लेक्चर में हम लोग सिर्फ problem based on proving identities ही करने वाले हैं। इसके बाद जो लेक्चर नंबर टू होगा TrigonometricRatios का, उसमें हम लोग problem based on conditional identities देखेंगे। उसके बाद फिर कुछ एलिमिनेशन वाला कि कैसे किसी भी दिए हुए इक्वेशन से हम लोग जो मेरा ट्रिग्नोमेट्रिक फंक्शन है उसको एलिमिनेट करते हैं, ठीक है। तो चलिए इसको प्रूव करना है। तो क्या है आपका, सबसे पहले जो लेफ्ट हैंड साइड है उसको लिख लीजिए, वन प्लस कॉट थीटा और माइनस कोसेक थीटा, ठीक है। और ये है आपका वन प्लस टेन थीटा और plus sec theta is equal to two लाना है। कैसे किया जाए इस क्वेश्चन को, है ना। क्या करेंगे, वन से मल्टीप्लाई करें, फिर कॉट से मल्टीप्लाई करें, फिर सेक और कोसेक को मल्टीप्लाई करें, है ना, कितना लेंदी सा हो जाएगा। मगर एक चीज आप यहां पर गौर कीजिए कि इस क्वेश्चन में हम लोग कैसे डील करेंगे उस चीज पर गौर कीजिए कि आपको मालूम है ये जो sine और कॉस जो है, ठीक है ना, इसका जो रिलेशन है ना, इस दोनों का रिलेशन, ठीक है, किसके किसके साथ है, कोसेक के साथ भी है, ठीक है, उसके बाद फिर आपका सेक के साथ भी है, कॉस का। ऐसा कीजिए, इसको ऐसा लिख लीजिए कि टेन जब आप लिखते हैं तो टेन क्या लिखते हैं, sine बाई कॉस लिखते हैं, ठीक है। कॉट लिखते हैं तो क्या लिखते हैं, कॉस बाई sine लिखते हैं, ठीक है। कोसेक लिखते हैं, कोसेक अगर लिखते हैं तो कोसेक का रिलेशन किसके साथ है, sine के साथ है, है ना। उसके बाद अगर सेक लिखते हैं तो सेक का रिलेशन किसके साथ है, कॉस के साथ। यानी ये जो sine और कॉस जो दिख रहा है, ठीक है, इस दोनों TrigonometricRatios का रिलेशन अदर जो आपके पास चार बच रहा है उसके साथ है, ठीक है। तो अभी यहां पर आपको चार अलग अलग ट्रिग्नोमेट्रिक फंक्शंस दिख रहा है या रेशियोज भी बोल सकते हैं, क्या, कॉट, कोसेक, टेन और सेक, ठीक है। तो इस चार के साथ आपको डील करना आसान होगा। एक इक्वेशन में ए, एक जो आपको ये प्रूफ करना है इसमें दिया हुआ है चार चार आपको ट्रिग्नोमेट्रिक फंक्शंस दिख रहा है, ठीक है। तो चार के साथ डील करना ज्यादा आसान है या फिर दो के साथ? बिल्कुल दो के पास, दो के साथ, है ना। तो एक काम करते हैं, जब हमको मालूम है कि इस कॉट, कोसेक, टेन और सेक का रिलेशन sine और कॉस के साथ है, तो क्यों ना हम इसको कन्वर्ट करके उसी में लेके आ जाते हैं। तो चलिए कन्वर्ट करते हैं इसको और देखते हैं क्या होता है। तो ये वन प्लस कॉट को क्या लिख सकते हैं आप, कॉस बाई sine. क्या लिख सकते हैं, कॉस बाई sine. इसको क्या लिख सकते हैं, वन बाई sine, ठीक है।
इंटू ये वन प्लस टेन को क्या लिख सकते हैं आप, टेन को आप लिख सकते हैं sine बाई कॉस और यहां से वन बाई कॉस, ठीक है। ऐसा करने के बाद अब यहां से एलसीएम लीजिए इसका, ये आपका sine हो जाएगा, sine sine है डिनोमिनेटर में, एलसीएम क्या हो जाएगा sine, यहां कुछ नहीं है डायरेक्ट मल्टीप्लाई हो जाएगा, तो ये आपका हो जाएगा sine थीटा और ये आपका हो जाएगा कॉस थीटा, है ना, दोनों में डिनोमिनेटर में sine है तो ये डायरेक्ट लिख दीजिए माइनस वन, ठीक है, इनटू यहाँ एलसीएम लीजिएगा तो क्या हो जाएगा आपका ये कॉस थीटा और ये कॉस यहाँ मल्टीप्लाई हो जाएगा, ये कॉस थीटा और प्लस sine थीटा और ये प्लस वन, ठीक है। अब इसके बाद अब क्या हुआ, फिर तो आप वैसा ही कुछ कर दिए, ठीक है, यहाँ भी तीन था, इसमें भी तीन था, अब यहाँ भी तीन और यहाँ भी तीन दिख रहा है, ठीक है। मगर चलिए, ठीक है, यहाँ पर कुछ आपको अलग फील कराते हैं, क्या देखिए यहाँ से अगर ये इस दोनों पे अगर आप फोकस कीजिए, यानी है ना, यहाँ sine plus cos minus one है और यहाँ भी देखिए sine प्लस कॉस और प्लस वन है, यानी अगर इस दोनों को अगर एक साथ रखते हैं और इसको अलग रखते हैं, यहाँ भी इस दोनों को एक साथ और इसको अगर अलग रखते हैं तो कुछ ऐसा फीलिंग आपको आ रहा है क्या कि a plus b into a minus b, ऐसा ही कुछ आ रहा है, जो कि कितना के बराबर होता है a square minus b square के। तो है ना, इसको अगर आप ए मानते हैं और इसको बी, इसको तो ये ए और ये बी हुआ आपका, तो देखिए क्या हुआ ए माइनस बी और a plus b, a minus b और ए प्लस बी कितना के बराबर होता है आपके a square minus b square के। तो चलिए जो करते हैं इसको, क्या हो जाएगा ए स्क्वायर मतलब इसका स्क्वायर और माइनस बी स्क्वायर मतलब वन का स्क्वायर वन, और नीचे में इंटू हो जाएगा तो क्या हो जाएगा आपका ये sine theta into cos theta. ऐसा करने से क्या फायदा हुआ, फायदा हुआ, आप पहले इसको एक बार एक्सपेंड तो कीजिए, यहां से ये हो जाएगा आपका ए प्लस बी के स्क्वायर यानी ए स्क्वायर है ना प्लस टू ए बी और प्लस बी स्क्वायर। अब क्या मिल गया आपको, यहां से मिल गया कि ए प्लस बी का स्क्वायर है ना, होल स्क्वायर, तो a square plus two a b और प्लस बी स्क्वायर, यही होता है ना। तो चलिए आपको मालूम है कि sine square theta plus cos square theta one होता है, ठीक है। तो ऐसा लिख लीजिए इसको, बाद में भी लिखिएगा तो कोई दिक्कत नहीं, मगर ऐसे भी लिख लीजिए आप उसको a square plus b square plus two a b भी लिख सकते हैं, है ना, और प्लस टू ए बी यानी टू sine थीटा और ये कॉस थीटा और माइनस वन, और नीचे में क्या है आपका sine into cos है, ठीक है। ये कितना हो जाएगा sine square plus cos square आपका वन, और यहां से प्लस टू, ये आपका sine theta cos theta और माइनस वन, अब बाई में sine theta to cos theta, ये minus one plus one cancel हो जाएगा। क्या बचा आपके पास, तो two sine theta cos theta और बाई में sine theta into cos theta, ये और ये कैंसिल हो गया। फाइनली आपके पास टू, जो कि आपको प्रूव करना था, ठीक है। तो ये बेनिफिट है आपको, ठीक है ना। ये जो यहाँ पर आपको जो दिख रहा था, इसको ये जो चारों जो दिख रहा है उस चारों का रिलेशन sine और कॉस के साथ था। तो जैसे ही sine और कॉस में चेंज किए, देखिए कितना आसानी से ये सॉल्व हो गया, ठीक है। चलिए आगे बढ़ते हैं। नेक्स्ट है आपका, यहां से प्रूव करना है कि sine का पावर सिक्स है और कॉस का पावर सिक्स, ये बराबर होगा one minus three sine square into cos square के, ठीक है। आते हैं, क्या है आपका sine सिक्स थीटा और प्लस कॉस सिक्स थीटा, ठीक है। अब सबसे पहले जो पावर सिक्स दिख रहा है उसके साथ डील करने का कोशिश कीजिए, ठीक है। और दिख क्या रहा है, sine एंड कॉस आपको दिख रहा है, sine और कॉस दिख रहा है यहाँ पे। तो जैसे ही sine कॉस दिखे तो आपके माइंड में ये रिजल्ट तो पहले से है ही कि sine स्क्वायर और प्लस कॉस स्क्वायर थीटा कितना होता है, वन होता है, यही होता है ना। तो कुछ ऐसा सेट कीजिए कि ये रिजल्ट मिले आपको, दिखे आपको, ठीक है। तो अब आ जाइए, ये जो यहाँ कुछ सेट करना पड़ेगा हमको, sine स्क्वायर और कॉस स्क्वायर चाहिए, ठीक है। तो ये जो पावर सिक्स है कुछ इसको हम ऐसा सेट करते हैं कि इसको sine स्क्वायर थीटा का क्यूब और ये फिर कॉस स्क्वायर थीटा का होल क्यूब, ऐसा सेट कर लीजिए, ठीक है। अब क्या होगा, अब यहां से फिर आपको एक फॉर्मूला मालूम होना चाहिए कि a cube plus b cube जो होता है वो क्या होता है, a plus b into a square plus a b और प्लस बी स्क्वायर होता है। तो हमें सॉरी माइनस ए बी और प्लस बी स्क्वायर होता है। तो एक काम करते हैं, प्लस वाले को एक साथ रखते हैं, क्यों, क्योंकि यहाँ पर a square plus b square यानी sine square plus cos square कितना हो जाएगा, वन हो जाएगा, और ये माइनस ए बी होता है। तो ये रिजल्ट याद रखिएगा, ठीक है, कि a plus b, a cube plus b cube जो होता है वो a plus b into a square plus b square और माइनस ए बी के बराबर होता है, ठीक है। तो चलिए अब इस पे इसको सेट करते हैं, इसको ए मानिए, ए समझिए और इसको बी। तो a cube plus b cube यानी ए प्लस बी, तो ए कितना है आपका sine स्क्वायर थीटा और बी कितना है कॉस स्क्वायर थीटा। तो a plus b into a square, तो ए स्क्वायर मतलब क्या, ये आपका sine स्क्वायर थीटा का होल स्क्वायर, फिर ये कॉस स्क्वायर थीटा ठीक है, माइनस ए बी यानी माइनस ये आपका साइन स्क्वायर थीटा और कॉस स्क्वायर थीटा, है ना। तो देखिए क्या हुआ, ये तो आपका कितना हो जाएगा, वन हो जाएगा, ये वन हो गया, बचा सिर्फ यही, ठीक है। अभी जो आपको प्रूव करना है उसमें वन माइनस थ्री लेके आना है, ठीक है। अब वन कहाँ से लाया जाए यहाँ पे, ठीक है, ये तो मेरा वन हो गया और इनटू में है तो इस वन का तो कोई वैल्यू ही नहीं रहा, ठीक है। अब यहीं से कुछ करना होगा। फिर आपको दिख रहा है कि sine square plus cos square, अब इसका कुछ सेटिंग कीजिए कि फिर ये अभी स्क्वायर में है ना, स्क्वायर इसका हट जाए, कुछ ऐसा कीजिए, ठीक है। तो फिर एक रिजल्ट याद रखिए, क्या आपको मालूम है कि a प्लस बी का होल स्क्वायर जो होता है वो कितना होता है, A square plus B square और प्लस टू ए बी, ऐसा होता है ना। अभी यहां पर ये किस फॉर्म में है, इसको अगर ए मानते हैं तो A square plus B square के, ठीक है, तो ये नहीं यही है, ठीक है, इससे हमको बेनिफिट नहीं हो रहा है। मगर अगर a प्लस बी का अगर होल स्क्वायर करें तो जैसे ही ये इसको a और इसको b, a प्लस होगा यानी sine square plus cos square होगा, वन रिजल्ट कितना दे देगा वो, वन दे देगा। तो कहने का मतलब कि यहां से कि अगर हम ए स्क्वायर और प्लस बी स्क्वायर को इधर रखें तो ये इधर आके कितना हो जाएगा, ए प्लस बी का होल स्क्वायर और माइनस टू ए बी, ऐसा भी ऐसा कर लीजिए, ठीक है। तो वही काम यहां हम लोग करने वाले हैं। क्या देखिए अभी साइन, साइन स्क्वायर को क्या मान रहे हैं आप, ए और इसको बी, तो A square plus B square है, जिसको हम लोग क्या लिख सकते हैं, ए प्लस बी का होल स्क्वायर, जहां से हमको फायदा भी मिलेगा स्क्वायर, ठीक है, माइनस टू ए बी यानी टू साइन स्क्वायर थीटा और इंटू कॉस स्क्वायर थीटा, और माइनस पहले से क्या है आपका sine square theta into cos square theta, ये अब कितना के बराबर वन, वन का स्क्वायर वन हो जाएगा, और ये माइनस टू और ये माइनस वन यानी माइनस ये आपका three sine square theta cos square theta हो जाएगा, ठीक है। तो इस तरह से हम लोग आसानी से इसको प्रूव कर सकते हैं, ठीक है। बस कुछ क्या है जो आपका ट्रिग्नोमेट्रिक फंक्शंस का क्या रिलेशन है आपस में, कुछ अलजेब्रिक आइडेंटिटीज है, अगर वो सब मालूम है तो बस इस तरह से हम लोग आसानी से इसको सॉल्व कर सकते हैं, ठीक है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन लेते हैं। यहाँ बोल, यहाँ आपको प्रूव करना है कि वन माइनस साइन ए और माइनस कॉस ए का होल स्क्वायर है, और क्या लाना है आपको two into one minus sine A और वन माइनस कॉस ए, ठीक है।
अब आ जाइए यहां से, तो क्या करें, अभी यहां पर देख रहे हैं फैक्टर, यहां जो प्रूफ करना है इसमें एक फैक्टर आपको दिख रहा है one minus sine A, one minus sine A दिख रहा है, ठीक है। अभी आपके माइंड में क्या आएगा, चलिए एल एच एस लिखते हैं। एल एच एस लिखने के बाद ये वन माइनस आपका sine ए और माइनस कॉस ए, क्या इसको हम A minus B minus C के होल स्क्वायर पे एक्सपेंड करें? बिल्कुल कर सकते हैं। करने के बाद फिर आप वहां से भी सॉल्व करके लेके आ सकते हैं, मगर क्यों करना, जब हमको एक फैक्टर यहां पर वन माइनस sine ए दिख रहा है तो हम एक काम करते हैं यहां से कि आपका जो ये वन माइनस sine ए इसको ही एक ही मान के चलिए, एक ही आइडेंटिटी मानिए इसको कि एक ही है ये, ठीक है, और इसको अलग मानिए, यानी इसको आप ए समझिए और इसको बी, यानी ए माइनस बी का सिंपली होल स्क्वायर है वो। अब तीन पे मत जाइए, है ना, इसको एक मानिए और इसको अलग मानिए, ठीक है। अब क्या हो गया, ये ए माइनस बी का स्क्वायर आ गया, होल स्क्वायर। तो चलिए क्या करेंगे, ए स्क्वायर यानी यानी या, यानी यहां से आपका हो जाएगा A square plus B square मतलब कॉस स्क्वायर ए और माइनस टू ए बी, तो two into one minus sine A और इंटू कॉस ए। आया एक फैक्टर यहाँ पे, यहाँ भी एक दिख रहा है, ठीक है। मगर चलिए अब यहाँ पे कॉस स्क्वायर दिख रहा है, अगर इसका जो पार्टनर sine स्क्वायर है अगर वो मिल जाए तो ये हट जाएगा, क्योंकि हमको इस फैक्टर में कहीं भी ऐसा कुछ स्कोर नहीं दिख रहा है, ठीक है। तो एक काम करते हैं, इसको एक्सपेंड करते हैं। अब तो यहां से ये आसानी से हो जाएगा ना, A square plus B square मतलब sine स्क्वायर ए और माइनस टू ए बी यानी टू इंटू sine ए और प्लस ये आपका कॉस स्क्वायर ए और माइनस ये आपका two into one minus sine A और इंटू कॉस ए, ठीक है। अब क्या होगा देखिए, ये और ये, ये दोनों मिलके क्या हो जाएगा आपका वन हो जाएगा, sine square A plus cos square A one, और एक वन यहां है तो ये अब ये क्या हो जाएगा टू हो जाएगा, और ये माइनस टू sine ए, फिर इधर में minus two into one minus one minus आपका sine ए और इंटू कॉस ए, ठीक है। अब क्या होगा आगे देखिए, इस दोनों में आपको टू कॉमन दिख रहा है तो टू कॉमन कीजिए, ये रहा ये वन माइनस sine ए और इंटू कॉस ए। अब क्या बेनिफिट हुआ यहां पर देखिए ऐसा करने का कि यहां से देखिए ये two into one minus sine A और two into one minus sine A दोनों में कॉमन दिख रहा है, तो कॉमन कीजिए आप यहां से, तो two into one minus sine A जैसे ही आप कॉमन कीजिएगा, यहां पर क्या बचा इसके जगह पे वन, और यहां से माइनस ये निकाल चुके हैं, क्या बचेगा यहां cos A, यही तो लेके आना था ना आपको। देखिए two into one minus sine A into cos A, ठीक है। तो कहीं कहीं पर थोड़ा सा टेक्निक भी आपको यूज करना पड़ेगा आसानी से सॉल्व करने के लिए, ठीक है। अगर इसको आप a minus b minus c के होल स्क्वायर पर करते वहां से भी हो जाता, ठीक है ना, मगर जब एक साथ रख के कर रहे हैं तो देख रहे हैं ना, जो फैक्टर है वो खुद ब खुद आया आपके, ठीक है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन लेते हैं। ये सब क्वेश्चन बस प्रैक्टिस की चीज है ये सब, ठीक है। अब आ जाइए, फिर यहां दिख रहा है आपको कॉस दिख रहा है, टेन दिख रहा है और फिर टेन दिख रहा है। लाना क्या है आपका, टू सेक और प्लस फाइव साइन, ठीक है। तो सेक और साइन में लाना है, और इधर में आपको दिख रहा है क्या क्या दिख रहा है आपका कॉस, और इधर ये टेन थीटा प्लस टू, और यहां दिख रहा है आपको टू टेन थीटा और प्लस वन, यही दिख रहा है। तो एक काम करते हैं, ये यहां तो कॉस है, इस टेन को साइन और कॉस में चेंज कर लीजिए। क्यों कर लेते हैं, क्योंकि ये टेन और दो जगह टेन दिख रहा है ना, तो टेन में रखने से ज्यादा आसान है कि आप, है ना, स्टार्टिंग में ही क्वेश्चन लिए थे, साइन और कॉस क्या है, सबका रिश्तेदार है, है ना, हर किसी का हेल्प करने वो पहुंच जाता है कि हाँ हम है ना, हम हेल्प करते हैं। अगर टेन में रहने से आपको, सेक में रहने से, कोसेक में रहने में, कॉट में रहने में अगर परेशानी है तो हम है ना, हम आपका काम आसान करेंगे। तो बस एक जगह कॉस दिख रहा है, बाकी जगह आपको टेन दिख रहा है, तो क्या ना क्या ना करें हम, क्या करें हम कि उसको साइन और कॉस में ही बदल दें। जैसे ही ऐसा कीजिएगा क्या होगा, अब इसके बाद वही एलसीएम लीजिए, पहले ये कॉस थीटा, ये आपका कितना हो जाएगा साइन थीटा, और यहाँ ये मल्टीप्लाई हो जाएगा, क्या हो जाएगा टू कॉस थीटा, ठीक है। इधर यहाँ एलसीएम लीजिए, फिर ये आपका कॉस थीटा और यहाँ से ये टू साइन थीटा और ये यहाँ मल्टीप्लाई हो जाएगा तो क्या हो जाएगा कॉस थीटा, ठीक है। रहने दीजिए, ठीक है, यहां से कट कीजिए, उतना दूर से क्यों कट कर रहे हैं, ठीक है, कैंसिल हो जाएगा, इनटू में है, सब इनटू में है, इसलिए ये क्या हो जाएगा आपका कैंसिल हो जाएगा, ठीक है। नीचे में सिर्फ क्या बचा आपके पास कॉस थीटा। अब ऊपर में साइन कॉस है, यहां भी साइन कॉस है, कर लीजिए एक बार मल्टीप्लाई कर लीजिए, कोई दिक्कत नहीं है। देखिए यहां से चलिए साइन से मल्टीप्लाई करते हैं तो क्या हो जाएगा two sine square theta plus two cos से करते हैं तो क्या हो जाएगा टू इंटू टू आपका फोर और sine theta into cos theta plus, इससे हो गया। अब कॉस से इस दोनों में कीजिए तो क्या हो जाएगा, फिर देखिए ये आपका साइन थीटा और इंटू कॉस थीटा और प्लस, फिर ये टू कॉस को कॉस से कीजिए तो क्या हो जाएगा टू कॉस स्क्वायर थीटा, ठीक है। नेक्स्ट अब आ जाइए, देखिए यहाँ टू साइन स्क्वायर दिख रहा है, यहाँ क्या दिख रहा है आपको टू कॉस स्क्वायर। तो वो आपको बता रहा है कि टू कॉमन कीजिए तो हम एक बहुत प्यारा सा रिजल्ट देने वाले हैं आपको, ठीक है। तो टू कॉमन किए, ये खत्म हो जाएगा यहाँ से, ठीक है। अब फिर देखिए यहाँ से ये क्या हो जाएगा, फोर साइन कॉस और प्लस साइन कॉस, ठीक है ना। चार यहाँ है और एक यहाँ है, कितना हो जाएगा ये फाइव आपका साइन थीटा और इंटू कॉस थीटा, और नीचे में क्या है आपका कॉस थीटा। देखिए ये कितना हो जाएगा आपका वन, तो क्या बचा आपके पास टू प्लस, क्या बचा आपके पास टू प्लस फाइव, ये आपका साइन थीटा और कॉस थीटा, और नीचे में क्या है आपका कॉस थीटा। रिजल्ट क्या लाना है आपको, सेक और साइन में लाना है। तो खैर यहाँ पे ये दिख रहा है, आप इसको एक बार सेपरेट कीजिए, ये टू बाई कॉस और यहां से ये five sine theta into cos theta by cos, ठीक है। अब तो आपको रिजल्ट दिख रहा होगा कि क्या है वो, यहाँ कॉस से कॉस क्या हो जाएगा कैंसिल, ये आपका टू वन बाई कॉस कितना हो जाएगा सेक थीटा, और यहाँ आपका फाइव है और ये आपका बचा साइन थीटा। तो इस तरह से हम लोग प्रूव कर सकते हैं, ठीक है, है ना, ठीक क्वेश्चन है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन लेते हैं। यहां आपको प्रूव करना है, क्या प्रूव करना है कि one plus one plus tan alpha into tan beta का whole square plus tan alpha minus tan beta का होल स्क्वायर, ठीक है। अब यहां पर क्या किया जाए, अभी देखिए यहां पर एक चीज है कि यहां टेन है, टेन टेन में ही या लाना सेक में है, तो अब साइन कॉस में मत सोचिए, क्योंकि अब यहां पर एक रिलेशन आपको मालूम होना चाहिए क्या कि वन प्लस टेन स्क्वायर जो होता है वो कितना के बराबर होता है आपके सेक स्क्वायर थीटा के। जब वन और टेन है और लाना भी सेक में ही है, तो अब साइन कॉस में बदलने का मत सोचिए, ठीक है, जो है दिया उसी से काम करते हैं। तो क्या हो जाएगा देखिए यहां से सबसे पहले जो आपको गिवन है उसको लिख लेते हैं, क्या है one plus tan alpha into tan beta इसका स्क्वायर, और प्लस यहां क्या है टेन अल्फा और माइनस टेन बीटा का होल स्क्वायर, ठीक है। तो चलिए इसको ए प्लस बी के होल स्क्वायर पर इसको पहले एक्सपेंड करते हैं। तो चलिए यहाँ क्या हो जाएगा देखिए one a square plus b square मतलब इसका स्क्वायर यानी tan square alpha into tan square beta और प्लस टू ए बी यानी two into one into tan alpha into tan beta plus यहां क्या हो जाएगा, ये आपका tan square alpha plus tan square beta minus two A B, यानी minus two tan alpha into tan beta, ये रहा। फिर क्या होगा, खत्म। अब आ जाइए, one plus tan square alpha into tan square beta है। देखिए चार टर्म आपको यहां पर दिख रहा है, एक दो तीन चार, ठीक है। और चार यानी one plus tan square sec square में बदल जाएगा, one plus tan square beta आपको सेक स्क्वायर में बदल जाएगा, यानी दो में आ जाएगा। यानी अब रिजल्ट मिल चुका है। करना क्या है यहां से देखिए, ए इस वन को और इस टेन स्क्वायर अल्फा को एक साथ रखिए, एक साथ रखते हैं, प्लस अब इसमें यहां और यहां जरा फोकस कीजिए, ठीक है। इस दोनों में क्या दिख रहा है आपको, टेन स्क्वायर बीटा कॉमन दिख रहा है। टेन स्क्वायर बीटा जो है वो क्या है, कॉमन है। तो जैसे ही टेन स्क्वायर बीटा आप यहां से कॉमन कीजिएगा, यहां पे कितना बचेगा आपका, वन और प्लस टेन स्क्वायर बीटा यहां से निकाल रहे हैं तो क्या बचेगा, टेन स्क्वायर अल्फा, ठीक है। अब आ जाइए, अब एक काम करते हैं, फिर यहां से इसमें और इसमें क्या कॉमन दिख रहा है आपको, one plus one plus tan square alpha common दिख रहा है। जब कॉमन कीजिएगा तो यहां पर कितना बचेगा आपके पास, वन, और ये आपका टेन स्क्वायर बीटा। अब इसको one plus tan square alpha को सेक स्क्वायर भी लिख सकते थे, सेक स्क्वायर अल्फा, यहां भी सेक स्क्वायर अल्फा कॉमन करते तो खैर चलिए बात तो वही होने वाला है। One plus tan square alpha कितना हो जाएगा, सेक स्क्वायर अल्फा, और ये हो जाएगा आपका सेक स्क्वायर बीटा। हो गया प्रूव, ठीक है, इजी क्वेश्चन था, ठीक है। नेक्स्ट, यहां आपको प्रूव करना है कि sine का पावर एट है, है ना, और कॉस का पावर आपका एट है, तो इसको इतना आपको प्रूव करना है। तो चलिए देख लेते हैं, एट ए और माइनस, जैसे सिक्स के साथ किए थे कुछ इसके साथ भी डील करेंगे, ठीक है। एक काम करते हैं, माइनस है यहाँ, सबसे बड़ा बेनिफिट आपके साथ है कि माइनस है यहाँ पर, तो आपको मालूम है अभी अभी फॉर्मूला बताया कि A square minus B square जो होता है वो आपका ए माइनस बी और ए प्लस बी होता है। तो पहले ये जो पावर एट दिख रहा है, हेवी सा पावर, पहले उस पावर को कम करने का कोशिश कीजिए, ठीक है। वो कैसे करेंगे देखिए, यहां से आप एक काम कीजिए, इसको sine का पावर फोर ए और इसका स्क्वायर कीजिए, और यहां से ये कॉस का पावर फोर ए और इसका स्क्वायर कीजिए। अब इसको ए और इसको बी समझिए, तो A square minus B square, A minus B और ए प्लस बी, तो यहां से ये sine का पावर फोर ए और माइनस ये फोर ए, और फिर यहां से sine का पावर फोर ए और प्लस कॉस का पावर फोर ए, ये रहा। अब फोर के साथ तो डील होने वाला नहीं है अपना, अगर स्क्वायर हो तो डील कर सकते हैं sine और कॉस के साथ, तो करते हैं ना। फिर हमारे पास ऑप्शन है अभी यहां से कि फिर आप इसको यहां से आप ऐसा कर लीजिए कि sine स्क्वायर ए का होल स्क्वायर और इसको कॉस स्क्वायर ए का होल स्क्वायर, ठीक है, ये रहा। और इधर भी कुछ ऐसा ही कर लीजिए, क्या कि sine स्क्वायर ए का स्क्वायर और यहां से ये कॉस स्क्वायर ए का स्क्वायर, ठीक है। यहां क्या दिख रहा है, फिर से अगर इसको ए और इसको बी मानते, A square minus B square फिर से दिख रहा है आपको, तो यहां से ये आपका हो जाएगा कि sine square A minus cos square A into यहां पे हो जाएगा आपका sine स्क्वायर ए और प्लस कॉस स्क्वायर ए, इसका हुआ आपका, ठीक है। उसका क्या करें, यहां से A square plus B square दिख रहा है, A square plus B square दिख रहा है। अब क्या हो, तो अभी अभी आपको पीछे एक क्वेश्चन में है ना, इसमें sine का power six theta plus cos six theta में ये चीज बताए थे, मगर ये आया था ना वहां पे, फिर से देख लीजिए क्या है, A square plus B square है, तो क्या लिख सकते हैं इसको, A square plus B square है, इसको हम लोग क्या लिख सकते हैं, ए प्लस बी का होल स्क्वायर और माइनस टू ए बी, ऐसा लिख सकते हैं, ठीक है। आप बोलिएगा कि सर इसको तो ऐसा भी लिख सकते हैं कि A square plus B square, हम ए माइनस बी का होल स्क्वायर और प्लस टू ए बी भी तो लिख सकते हैं ए माइनस बी का होल स्क्वायर से, हाँ लिख तो सकते हैं, मगर देखिए कि यहां पर ए और बी कौन है, sine और कॉस है, और sine स्क्वायर और प्लस कॉस स्क्वायर ही वन होगा, sine square minus cos square आपका वन नहीं होगा। तो कुछ यहां पर भी नजर रखना है हमको कि यहां पे क्या है, ठीक है। और आपको रिजल्ट मालूम है, एक बहुत प्यारा सा रिजल्ट है कि sine square theta plus cos square theta कितना होता है, वन होता है प्लस में, ठीक है। तो इसलिए हम इसको ना रख के प्लस वाला ही यूज करेंगे। तो चलिए अगर प्लस वाला यूज करते हैं तो क्या हो जाएगा, यहां से देखिए कि यहां से आपका हो जाएगा sine स्क्वायर ए और प्लस कॉस स्क्वायर ए का होल स्क्वायर, ठीक है, और माइनस टू ए बी, तो माइनस टू ए बी, तो ये आपका टू और ये sine square A into cos square A, ये भी कर सकते हैं।
<coughs> अब आ जाइए, तो देखिए अब रिजल्ट आपको दिख रहा है, ये वन, ये भी आपका वन, तो यहाँ क्या बचा आपके पास, बच गया कि साइन स्क्वायर ए और माइनस ये कॉस स्क्वायर ए, ये तो वन हो गया, यहां भी वन हो गया, वन का स्क्वायर आपका वन और minus two sine square A और कॉस स्क्वायर ए, यही रहा आपका जो लाना था। ठीक है, आसान क्वेश्चन था, बस क्या करना था, इस पावर के साथ आपको डील करने आ जाना चाहिए। ठीक है, देखिए वही है sine square minus cos square और one minus two sine square cos square. ठीक है, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन लेते हैं। हम्म, तो इस तरह से आज का लेक्चर आपका यहीं पे कंप्लीट हुआ। ये कुछ बेसिक्स था, जो चीज़, ये चीज़ ऑलरेडी आप क्लास टेंथ में पढ़ चुके थे, फिर भी एक रिवीजन पॉइंट ऑफ व्यू से आपको ये पढ़ा दिया गया। अब नेक्स्ट जो लेक्चर होने वाला है इसी पे ट्रिग्नोमेट्रिक रेशियो पे कुछ हम लोग और क्वेश्चंस करेंगे, वहां पर कुछ आपको क्वेश्चन जो मिलेगा वो कंडीशनल आइडेंटिटीज पे होगा और कुछ एलिमिनेशन पे होगा। ठीक है, तो मिलते हैं फिर नेक्स्ट लेक्चर में। Thank you, bye bye.